हेलो एवरीवन, जय हिंद सभी को। मेरा नाम है गोपाल शर्मा और मैं आप लोगों को पढ़ाता हूं सीसेट, जिसमें मैं मैथमेटिक्स आपको पढ़ाता हूं। तो आज हम बात करने वाले हैं ये सीसेट है क्या। पहली बात तो मैं बता दूं कि आप UPSC के सबसे बड़ा फैक्ट बता रहा हूं मैं आप लोगों को, आप UPSC का सिलेबस उठा के देख लीजिए, उसका क्वेश्चन पेपर उठा के देख लीजिए या उसका नोटिफिकेशन उठा के देख लीजिए, कहीं पर भी आपको सीसेट शब्द नहीं मिलेगा। ये सीसेट शब्द कुछ टीचर्स ने मिलकर बनाया। और सीसेट का मतलब क्या होता है, सबसे पहली चीज मैं पूछ रहा हूं जो आप लोग आज जानना चाहते हो, इस वीडियो के थंबनेल पर आपने देखा होगा कि what is the best strategy to prepare for the CSAT. वही वर्ड आ गया ना, सीसेट। सीसेट का फुल फॉर्म की बात करें तो सीसेट के फुल फॉर्म की बात थी सिविल सर्विसेज एप्टीट्यूड टेस्ट। इसकी थोड़ी सी हिस्ट्री में जाता हूं मैं, एप्टीट्यूड टेस्ट, इसकी थोड़ी सी हिस्ट्री में अगर मैं जाऊं तो 2010 तक UPSC सिविल सर्विसेज के जो एग्जाम करा रही थी, 2010 तक सीसेट का कोई भी पेपर नहीं हुआ करता था। सीसेट के नाम से तो आज भी नहीं है। आप चाहे क्वेश्चन पेपर उठा के देख लीजिए, चाहे आप नोटिफिकेशन उठा के देख लीजिए, चाहे आप सिलेबस उठा के देख लीजिए, कहीं आपको सीसेट शब्द नहीं मिलेगा। सीसेट शब्द जो है हम लोगों ने मिलकर बनाया एक शॉर्ट फॉर्म, ताकि आपको पता चले, जिसका मतलब था सिविल सर्विसेज एप्टीट्यूड टेस्ट। अब 2011 में ये एग्जाम ऐड किया गया, तब तक एक ही पेपर हुआ करता था, उसके बाद इसको ऐड किया गया, ठीक है, उसके बाद इसको ऐड किया गया। अब जब इसको ऐड किया गया तो दो पेपर होने लगे prelims पे। पहले एक ही पेपर होता था prelims में, फिर दो पेपर होना शुरू हो गए। एक तो आपका जनरल स्टडीज पेपर वन और इसको बोला जाता है जनरल स्टडीज पेपर टू। आप देखिए तो क्वेश्चन पेपर में ये लिखा होगा, सीसेट नहीं लिखा होगा। तो दो पेपर यहां पूछे जाने लगे 2011 में। अब था क्या इसमें, सिलेबस क्या क्या रहा, मैं आपको सिलेबस बताता हूं। सिलेबस क्या क्या रहा, सिलेबस की बात करें तो सीसेट में सात सेक्शंस यहां पर लाए गए और पहला सेक्शन कॉम्प्रिहेंशन, यानी कि आपके अनसीन पैसेजेस होते थे, उसमें क्वेश्चन होते थे, interpersonal skills, logical reasoning, decision making and problem solving, general maths, basic numeracy और डाटा इंटरप्रिटेशन।
<coughs> 2011 में जब ये आया तो भैया कई लोगों का ये सेक्शन बड़ा इंपॉर्टेंट होता था, मतलब बड़ा मजबूत होता था। तो वो लोग क्या करते थे, पेपर टू में, जनरल स्टडीज के पेपर टू में बहुत अच्छा स्कोर मार देते थे, और जिसका पेपर वन अच्छा नहीं होता था वो पेपर टू में कर लेता था, और पेपर टू जिसका अच्छा नहीं होता था वो पेपर वन में कर लेता था। लेकिन फिर भी देखा जाए तो इसमें मैथ्स और रीजनिंग वगैरह जुड़ने की वजह से एक्यूरेसी इसमें ज्यादा रहती थी, जिससे नंबर यहां पर ज्यादा आते थे। तो ये डिसीजन होने लगा इस पर, मतलब ये डिसीजन मेक करना लगा, यानी कि रिजल्ट मेकिंग करने लगा। ये 2011 की बात। तो भाई ये देखने पर क्या हुआ कि जो बच्चे इतनी सारी किताबें पढ़ रहे हैं जीएस की, उनका सिलेक्शन नहीं हो पा रहा था, और जो ये चंद सब्जेक्ट्स पढ़कर कुछ अच्छी मेहनत ज्यादा करके एक्यूरेसी के साथ सिलेक्शन ले पा रहे थे। तो इस पर पिटीशन फाइल हुई सुप्रीम कोर्ट में, और सुप्रीम कोर्ट से फिर बोला गया, तो सुप्रीम कोर्ट ने ऑर्डर पास किया कि भैया इसको क्वालिफाइंग बनाओ, उसके बारे में कुछ सोचो। <coughs> तो UPSC ने 2015 में, 2015 में, 2011 में इसे इंट्रोड्यूस किया गया था as a part of civil services exam, ठीक है, in order to test the analytical reasoning sorry skills और reasoning ability and aptitude of a candidate, इसको इसलिए ऐड किया गया था। उसके अलावा सीसेट में कंट्रोवर्सी क्रिएट हुई और चेंजेस किए UPSC ने 2015 में। अब चेंजेस क्या हुए मैं आपको हिस्ट्री बता रहा हूं ताकि तभी प्रिपेयर कर पाओगे। तो चेंजेस ये हुए, अब प्रेजेंट स्कीम जो UPSC की चल रही है कि only the marks of GS paper one will be counted for calculated the prelims ranking. Rank की बात कर रहा था ना मैं, रैंक भाई पेपर टू से लोगों की रैंक बढ़ने लगी है ना, कोई बहुत जल्दी क्वालिफाई कर पा रहा था। However candidates have to score a minimum of 33, that is 66 marks out of 200 allotted for the GS paper 2, जिसे आप CSAT कहते हो, है ना, in order to clear the civil services preliminary exam. अब मैं आपको बताता हूं कि आप क्या बेस्ट स्ट्रेटेजी रखो। सबसे पहले तो पेपर का पैटर्न समझो। टोटल 200 नंबर का पेपर था, टोटल जो है 200 नंबर का पेपर है, पेन और पेपर से होता है, पेन और पेपर पे होगा। ड्यूरेशन दो घंटे का समय, 80 क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। और नेगेटिव की बात करें तो one third of the allotted marks deducted deducted पर नेगेटिव आंसर। क्वालिफाइंग मार्क्स की बात करूं तो 33% चाहिए होते हैं, 66 मार्क्स आपको क्वालिफाई करने के लिए चाहिए होते हैं, ठीक है। अब 66 मार्क्स आपको क्वालिफाई करने के लिए चाहिए, ठीक, उसमें आपका ये पूरा सिलेबस है।
इस सिलेबस को ध्यान से देखो, आपको ये टारगेट करना है कि आपके 66 मार्क्स आ जाएं आउट ऑफ 200, यानी कि 33% मार्क्स आपके आ जाएं। सात सब्जेक्ट हैं जिसमें से मैं बात करूं logical reasoning, decision making and problem solving, general mental ability और बेसिक न्यूमरेसी और डाटा इंटरप्रिटेशन। ये पांच सब्जेक्ट्स ऐसे हैं, ये पांच टॉपिक्स ऐसे हैं कि यदि आप सही तरीके से प्रिपरेशन कर रहे हो, सही तरीके से प्रिपरेशन का मतलब कोई भी एक टीचर फॉलो करते हो आप मैथ्स को पढ़ने के लिए, रीजनिंग को पढ़ने के लिए, कोई भी एक टीचर जो अच्छा पढ़ाता हो और अच्छा पढ़ाने के साथ वो आपको समझ में आ रहा है, अगर वो आप कर रहे हैं, प्लस उसकी गाइडेंस में दिए हुए क्वेश्चंस को कर रहे हैं, प्लस भाई इसमें भी बहुत सारी चीजें, प्लस बहुत ज्यादा समय ना देकर दिन का आपकी जो दिनचर्या है वो दिन का सिर्फ एक घंटा, ओनली वन आवर डेली दे रहे हैं। यदि आप एक घंटा लगातार डेली दे रहे हैं, आपने पूरे दिन जीएस पेपर वन का पढ़ा, लेकिन जीएस पेपर टू के लिए आप सिर्फ एक घंटा निकालिए डेली। ऐसा ना करें। अक्सर करके बच्चे ये जो गलतियां करते हैं कि जब एग्जाम की डेट आने वाली होती है उसके एक महीने पहले इसको पढ़ना शुरू करते हैं, क्या सोचकर कि ये तो क्वालिफाइंग है, और कहीं ना कहीं एक दो नंबर से रह जाना उनके prelims को क्रैक नहीं करा पाता है। क्यों? वो पेपर वन में ही इतना जुट के लगे हैं क्योंकि रैंकिंग वहां से बननी है, ये तो क्वालिफाइंग है, तो इसको नेग्लेक्ट करके चलते हैं, इसको इग्नोर करते हैं, जिसकी वजह से जिसकी वजह से उनके सिलेक्शन में हमेशा प्रॉब्लम आती है। आप एक घंटा डेली दीजिए। मैथमेटिक्स है आपके दिमाग को रिलैक्स करेगी, रीजनिंग है आपके दिमाग को रिलैक्स करेगी, और ये सोच के कभी ना पढ़े कि जो भी पढ़ रहे हैं वो सब कुछ हमें आना चाहिए, ये सोच के कभी ना पढ़े। पेपर के पैटर्न को एनालाइज करें कि कैसा पेपर का पैटर्न चल रहा है आजकल। सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट कि पेपर के पैटर्न को एनालाइज करें, लेवल ऑफ डिफिकल्टीज कहां जा रही है, लेवल ऑफ डिफिकल्टीज कहां जा रही है, किस तरीके से क्वेश्चंस को पूछा जा रहा है, किस तरीके से मार्केट में मटेरियल अवेलेबल है। आप लेने जाओ आपको हजारों किताबें देखने को मिलेंगी, लेकिन उसमें से भी एक सही किताब का चुनाव करना, और सही किताब का चुनाव करना सिर्फ उसी को आता है जो ध्यान से पढ़ता है, वरना किताबें तो आप कुछ भी उठा लो। वो अपने पैटर्न को फॉलो करता है, अपने टाइम टेबल को फॉलो करता है। अगर आपका टाइम टेबल, आपका डेली का टारगेट अचीव नहीं हो रहा है, तो आप ये मान के चलिए आप कहीं पर कोई भी टारगेट अचीव नहीं कर पाएंगे।
तो इसमें से आप इंपॉर्टेंट सिंपल सिंपल चीजों को पकड़ लीजिए। सिलेबस तो बहुत होता है, बेसिक न्यूमरेसी का सिलेबस देखिए, एचसीएफ एलसीएम होता है, रेशनल नंबर होता है, स्क्वायर एंड क्यूब रूट हो गया, average, set theory, decimal, ratio, simplification, number system, surds, divisibility, percentage, remainder theorem. Topics तो आपको बहुत देखने को मिलेंगे। ये बेसिक न्यूमरेसी है जो सबने पढ़ी है, एलसीएम एचसीएफ सबने पढ़ा। करना क्या है, थोड़ा सा रिवीजन ही तो करना है। अगर आप इससे दूर भागोगे, अगर आप इससे दूर भागते रहे तो आप ये मान के चलिए समझने में बड़ी कठिनाई होगी, है ना। Probability, trains, boats and steam, time and work, partnership, SICI, mensuration, time and distance, profit loss, work and wages, pipes and cistern, permutation combination, alligation mixture, geometry. तो ये जो सिलेबस है ना, दिखने में वास्ट है, आप पढ़ने बैठिए। गणित एक ऐसा सब्जेक्ट है जिसके कॉन्सेप्ट बहुत थोड़े होते हैं, लेकिन अगर क्वेश्चंस की बात की जाए तो क्वेश्चंस बहुत हैं, बहुत सारे क्वेश्चंस हैं दुनिया में। अब हम भाग रहे हैं किसके पीछे? क्वेश्चंस के पीछे भाग रहे हैं। क्या नहीं ध्यान दे रहे? कॉन्सेप्ट पर ध्यान नहीं दे रहे। बहुत सिंपल सी किताब आर एस अग्रवाल सभी ने पढ़ी है, मैं कहता हूं आज भी आप उसको पढ़िए, आज भी आप आर एस अग्रवाल को पढ़िए, आर एस अग्रवाल का जो अपडेटेड वर्जन हो आप पढ़िए। मैं लिख के देता हूं कि अगर आपने कॉन्सेप्ट को समझ रखा है तो आप उसके क्वेश्चंस को कर पा रहे हैं, तो आपका सीसेट में बेसिक न्यूमरेसी और जनरल मैथ्स मेंटल एबिलिटी कहीं नहीं गया बेटा, कोई नहीं छुड़वा सकता। और अगर आपका मैथ्स अच्छा होगा तो आपका रीजनिंग अच्छा होगा। मैथ्स और रीजनिंग पर फोकस्ड क्यों हूं मैं ज्यादा? इसीलिए क्योंकि इनके क्वेश्चंस करने से जो आंसर आते हैं वो एक्यूरेट आते हैं, आप मैच कर सकते हो कि आंसर है या नहीं है। जीएस में क्या होता है, असमंजस में पड़ जाते हो, सवाल इतना घुमा के पूछता है UPSC कि आप असमंजस में पड़ जाते हो कि ये है भी कि नहीं है, इसको करना भी कि नहीं करना, कैसे करें। ऑप्शंस में आप कंफ्यूज हो गए, दो दो ऑप्शन फिफ्टी फिफ्टी लग रहा है कि ये भी सही है ये भी सही है। लेकिन इसमें ऐसा पैटर्न नहीं होता, आपको क्वेश्चन खुद बताएगा कि करना क्या है अगर आपका कॉन्सेप्ट मजबूत है तो, ठीक है। उसके अलावा देखो बहुत सारी सिंपल सिंपल चीजें हैं। सीसेट का मतलब क्या है वो मैंने आपको समझाई दिया। आप सिर्फ फोकस रहिए, आपका मैथ्स अच्छा है, आपका रीजनिंग अच्छा है, तो इन दो टॉपिक्स को करके, और साथ में मैं हमेशा कहता हूं यहां पर एक बहुत ध्यान रखना, एक छोटी सी बात और बताता हूं, कॉम्प्रिहेंशन। आप भैया पेपर पढ़िए, पेपर पढ़ना पड़ेगा आपको। और वैसे भी यूपीएससी सिविल सर्विस के जो एस्पिरेंट्स हैं उनके लिए पेपर एक वरदान है, वो एक हैबिट होनी चाहिए। आप पेपर दें ना दें, नोटिफिकेशन आया हो ना आया हो, पेपर पढ़ने से दो चीजों का सबसे बड़ा फायदा, आपकी रीडिंग स्किल्स बहुत अच्छी होती हैं, दूसरा आपको करंट अफेयर्स की नॉलेज बढ़ती है, आपको देश में क्या घट रहा है उसकी नॉलेज बढ़ती है।
तो आपको इन दो चीजों का ध्यान रखना है, इन दो चीजों को पढ़ना है। इंटरपर्सनल स्किल्स की बहुत छोटी छोटी बढ़िया बढ़िया किताबें आती है, आप पढ़ सकते हो, उनसे भी सीख सकते हो। तो आप समझ गए होंगे कि क्या स्ट्रेटेजी रखनी है। सबसे पहले तो चीजों को छोटा करो, जो दायरा बहुत बड़ा हुआ उसको बहुत छोटा करके लाओ कि इसमें से क्या पढ़ना है। अगर आप दायरा बड़ा रखोगे तो आप समझने में हमेशा मुश्किल होगी। चलिए मिलते हैं फिर किसी बार इसी तरीके की और वीडियोस में, तब तक के लिए सभी को जय हिंद।